So hello fans, welcome to another video दोस्तों क्या आपको पता है कि Xiaomi की तरफ से आप हमें बहुत ही जल्ली Xiaomi Mi A4 देखने को मिलेगा जो कि Xiaomi Mi A3 का एक यूज सक्सेसर होने वाला है जहाँ पर हमें बहुत ही अच्छा एस्पेक्स देखने को मिलेगा वो भी बहुत ही कम प्राइस में जहाँ पर हमें मिलने वाला है Quad Air Camera का सेटप विट 108 Megapixel का Main Camera Lens, Snapdragon 765G का Chipset और भी बहुत कुछ So fans, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Xiaomi Mi A4 के बारे में और जानेंगे स्पून की डिजाइन के बारे में इसमें क्या कुछ स्फेरिफिकसन मिलने वाला है और जानेंगे स्पून की प्राइस क्या होने वाला है और लॉंच डेट के बारे में So fans, अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं जादा Xiaomi Mi A4 के बारे में तो इस वीडियो को लाज तक जरूर देखिए So fans, let's get started So fans, सबसे पहले अगर बात किया जाई Xiaomi Mi A4 की डिजाइन के बारे में तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 6.67 इंचिस के Full HD Plus डिस्प्ले जो की डिस्प्ले साइज में बहुत ही बड़ा होने वाला है जो की एक Super AMOLED पैनल के साथ आने वाला है साथी डिस्प्ले में हमें 120Hz का refresh rate वाला डिस्प्ले भी प्रोवाइट किया जाएगा इसके अलापा यहाँ पर हमें मिलने वाला है सिंगल पंचोल डिस्प्ले जो की टॉफ की लेफ्ट कॉर्नर में सिप्ट किया गया है और इन डिस्प्ले फिंगर्पिन सेंसर भी इस फोन में हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इफेंट्स अगर बात किया जाए इस फोन की बैक मैनल की तो बैक मैनल में यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा पॉलिकार्बोनेट का बैक जो की 3D Glossy Gradient Finishing के साथ आएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Quad Rear Camera का Setup और अब बात आती है Xiaomi Mi A4 की Camera की तो फेंट्स यहाँ पर Rear Side में आपको देखने को मिलेगा Quad Rear Camera का Setup जिसका Main Sensor आपको देखने को मिलेगा 108MP का जो की F2.2 Aperture के साथ आता है उसी के साथ यहाँ पर आपको 3 All Lens भी देखने को मिलेगा जो की होने वाला है 16MP का एक Ultra Wide Angle Lens 8MP का एक Telephoto Lens और 2MP का एक Depth Sensor भी दिया जाएगा इसी के साथ इपेंट्स अगर बात किया जाए इस फोन की Fond Camera के बारे में तो Fond Camera में यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा 44MP का एक Selfie Camera जो की हमें Side Punchhole डिस्प्ले के अंदर देखने को मिलेगा इसके बार फेंस बात आती है इस फोन की Possessor की तो Possessor में यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा Snapdragon 765G का Chipset जो की एक 5G Compatible Chipset है और यह Chipset Snapdragon की तरफ से एक Latest और बहुत ही Powerful Chipset है जहाँ पर हमें 2.6 GHz का Clock Speed दिया जाएगा और अगर आप लोग गेमिंग करते हो तो आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा Option हो सकता है इसके अलाबा यहाँ पर आपको मिलने वाला है Android 10 का सपोर्ट जो की रन करेगा MIUI 11 के उपर साथी फेंट्स यहाँ पर आपको इस फोन की 3 RAM वेरियन देखने को मिलेगा जो की होने वाला है 6 GB RAM 64 GB internal memory, 8 GB RAM 128 GB internal memory और 8 GB RAM 256 GB internal memory उसके बाद फेंट्स अगर बात किया जाए इस फोन की बैटरी के बारे में तो बैटरी में यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा 5200 mAh के एक बड़ी बैटरी जो की बहुत ही बड़ी बैटरी है जो की 30 Watt के First Charging के साथ आने वाला है जिसके तुरू आप अपने फोन को बहुत ही Quick Charge कर पाएंगे उसी के साथ इफेंट्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 3.5 mm के एक headphone jack, USB Type-C port, Hibit SIM slot और NFC का support साथ इफेंट्स यहाँ पर आपको 30 Watt का एक First Charger out of the box मिल जाएगा इसी महिने में इंडिया के अंदर launch किया जाएगा लेकिन एबात officially confirm नहीं हुआ है और इसी के साथ इफेंट्स अगर बात किया जाई Xiaomi Mi A4 की price के बारे में तो फेंट्स Xiaomi Mi A4 का जो base variant model है यानि कि 6GB RAM, 64GB internal memory उसका price होने वाला है 15,000 के अंदर और यह pricing almost confirm हो चुका है तो फेंट्स A3 Xiaomi Mi A4 की design, spherification price और launch date के बारे में कुछ जानकारी तो फेंट्स अगर आपके पस कोई भी question है इस phone के regarding तो आप नीचे comment करके पूछ चाकते हो तो फेंट्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही आयोपकाज आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर इस वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को like, share और हमारे चैलेंग को जरूर सब्सक्राइब करें Thanks for watching